हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की एक न्यू वीडियो के साथ। दोस्तों, आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं कि काफ़ी लोगों के हमारे क्वेश्चंस आए थे कि तलाक पर अक्सर पूछे जाने वाले क्वेश्चन, क्योंकि देखो दोस्तों, जब भी कोई Divorce लेना चाहता है तो उनके माइंड में हज़ारों क्वेश्चन घूमते हैं कि कैसे लिया जाए, कौन सा प्रोसेस लिया जाए, कितना टाइम लगेगा, क्या-क्या खर्चीला मेथड होगा, कितना पैसा लगेगा और क्या-क्या कठिनाइयाँ उनको आपस में आ सकती हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने कुछ क्वेश्चंस इकट्ठे किए थे जो कि आपके लिए भी काफ़ी हेल्पफुल हो सकते हैं। तो उन्हीं के सभी सवालों के जवाब आपको आज की इस वीडियो में हमारे द्वारा दिए जा रहे हैं। दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि किसी भी legal प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन आपको इस चैनल पर डेफिनेटली दिया जाएगा। तो सबसे पहले आइए हम सवालों का स्टार्टिंग करते हैं और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को और के साथ लाइक और शेयर कीजिए ताकि सभी तक ये information पहुंच सके कि Divorce के रिगार्डिंग यानी कि तलाक से में जुड़े अक्सर कुछ इंपॉर्टेंट सवालों के जवाब। तो सबसे पहले हम एक एक करके क्वेश्चन लेते हैं। तो सबसे पहले हमारा इसमें क्वेश्चन है कि तलाक लेने में कितना टाइम लगेगा। ये क्वेश्चन तो देखो डेफिनेटली सबके माइंड में घूमता है कि भाई हम Divorce लेने जा रहे हैं लेकिन टाइम कितना लगेगा, कि हमें ऐसा ना हो कि हमारा जो vakeel हमें पागल बनाता रहे और हमसे मतलब फिजूल में फीस लेता रहे। लेकिन हम आपको बिल्कुल जेन्युइन आंसर देने वाले हैं कि तलाक लेने में कितना टाइम लगेगा। तो देखो ये दोस्तों, ये डिपेंड करता है कि तलाक लेने पर निर्भर करता है कि आप तलाक किस मेथड से ले जा रहे हैं या फिर कैसे आपने तलाक का केस लड़ा है। अगर आपने आपसी सहमति से तलाक ले रहे हो, यानी कि आपसी सहमति से अगर आपने तलाक लेने का फैसला किया है, उसके लिए कोर्ट में केस फाइल किया गया है, तो इसमें कम से कम छः महीने से लेके आपको ज़्यादा से ज़्यादा 18 महीने लगेंगे। यानी कि अगर आप आपसी सहमति म्यूचुअल Divorce ले रहे हैं तो आपको छः महीने से लेके 18 महीने तक का टाइम लग सकता है, क्योंकि पहले आपको फर्स्ट मोशन फाइल किया जाएगा, उसके बाद ऑर्डर होने पर उसके बाद सेकंड मोशन फाइल करेंगे, तो इतना टाइम लग ही जाएगा। इस पे अगर हम बात करते हैं कंटेस्टेड Divorce की, कंटेस्टेड Divorce कौन से होते हैं? जो विवादित तलाक होते हैं किसी भी एक पार्टी के द्वारा, या तो हस्बैंड के द्वारा वाइफ पे या वाइफ के द्वारा हस्बैंड पे किया गया हो। तो इसमें क्या है कि आपको कम से कम 16 महीने से लेकर ज़्यादा से ज़्यादा 3 से 5 साल तक का टाइम लग सकता है। तो दोस्तों नेक्स्ट टाइम आप जरूर सोचिएगा कोई भी Divorce फाइल करने से पहले कि या तो भाई देखो मिलके ले लेते हैं, सबसे बढ़िया है, आप अपनी जगह मैं अपनी जगह। और वहीं अगर लड़के लोगे, आप कंटेस्टेड करके लोगे, तो कंटेस्टिंग Divorce में आपको इतना टाइम लगने वाला है, यानी कि आपके 3 से 5 साल तक लग जाएंगे। उसके बाद फिर आपको दोबारा शादी करनी है, आपका टाइम निकलता रहेगा। तो ये आपको डिसाइड करना है। अगला क्वेश्चन लेते हैं कि क्या मैं और मेरी पत्नी एक साथ तलाक फाइल कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल, आप अपनी सहमति से तलाक दाखिल कर सकते हैं, फाइल कर सकते हैं। और यदि आपके मतलब आ, क्या बोलते हैं, अगर आप दोनों मिलके केस फाइल कर सकते हो तो वो आपके लिए भी काफ़ी अच्छा है, क्योंकि आप जल्दी से जल्दी केस को डिसाइड करके अपना अपना रास्ता है वो देख सकते हैं। या, यानी कि बिल्कुल आप जो हैं अपनी पत्नी के साथ सहमति से आपस में तलाक ले सकते हैं। तीसरा सवाल है कि क्या मैं अपनी पत्नी से तलाक ले सकता हूँ, भले ही वह तैयार ना हो? यानी कि क्या मैं अपनी बीवी से तलाक ले सकता हूँ, चाहे मेरी बीवी तैयार हो चाहे ना हो? तो हाँ, आप बिल्कुल ले सकते हैं। आप अलग अलग पर्सनल law के अकॉर्डिंग आप अपने अपने ग्राउंड पे जो है Divorce का केस फाइल कर सकते हैं। क्योंकि देखो पर्सनल law का हमारा मतलब हो गया कि Hindu law, Muslim law, Parsi and Christian law, whatever the case, जो भी केस होगा। अब वो बंदे का क्वेश्चन था कि मैं अपनी बीवी से तलाक ले सकता हूँ चाहे वो तैयार हो चाहे ना हो, तो हाँ बिल्कुल आप कंटेस्टेड Divorce के लिए आप केस फाइल कर सकते हैं, जो भी आपका पर्सनल law है उसके अकॉर्डिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्या छः महीने की समाप्ति से पहले आपसी सहमति से तलाक लेना पॉसिबल है? यानी कि जो छः महीने का, तो देखो हम डेफिनेटली कहते ही हैं कि कोर्ट जो है सोचने का टाइम देता है कि हाँ आप डिसाइड कीजिए, लेकिन छः महीने की ख़त्म होने से पहले ही आप दोनों मोशन यानी कि फर्स्ट और सेकंड मोशन फाइल करके आप तलाक ले सकते हैं। तो हाँ बिल्कुल ले सकते हैं, क्योंकि supremecourt के रिसेंट फैसले में बिल्कुल ऐसा कहा गया है कि आप इसके लिए एक वैलिड रीजन बताकर छः महीने की जो कूलिंग पीरियड होती है, कूलिंग पीरियड हम जिसको कहते हैं कि सिक्स मंथ्स का, उसको वेव करवा सकते हैं। यानी कि आपको छः महीने के लिए भी वेट करना जरूरी नहीं है। अपना फर्स्ट फर्स्ट मोशन फाइल कीजिए, उसके बाद सेकंड मोशन फाइल कर लीजिए, आपको छः महीने का भी वेट नहीं करना है, लेकिन आपको उसका प्रॉपर रीजन बताना जाना जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपसी सहमति से तलाक फाइल करने के लिए किन किन दस्तावेजों की या डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता होती है। देखो आपसी सहमति के जो केसेस होते हैं, यानी कि म्यूचुअल कंसेंट से जो लिया गया Divorce होता है, उसमें क्या है कि आपको शादी का जो मैरिज सर्टिफिकेट है वो फाइल करना है, और दोनों पार्टीज की या हस्बैंड और वाइफ की आ, उनका एड्रेस प्रूफ, यानी कि जो उनका रेजिडेंस है उसका एड्रेस प्रूफ होगा, दोनों की फोटोग्राफ चाहिए सेपरेट, और अलग-अलग रहने के कुछ एविडेंस है कि भाई जो ये दिखा सके कि आप इतने टाइम से अलग रह रहे हो, या फिर कोई भी हो सकता है आप एक सेटलमेंट एग्रीमेंट भी एग्जीक्यूट कीजिए ताकि आपको कोर्ट को और जल्दी होगा कि भाई आपने पहले ही एक एग्रीमेंट बनाया हुआ है कि कैसे कैसे आप जो है वो अलग रहेंगे। और इसके साथ में इनकम का statement, income and income details, expenditure details, ये सब भी आपको पहले से ही एफिडेविट के रूप में तैयार करनी है। ये जैसे ही आपको जो आप advocate से कांटेक्ट करेंगे ये सब आपसे information मांगी जाएगी। और दोनों दोनों हस्बैंड और वाइफ की जो भी ownership वाली प्रॉपर्टीज हैं, यानी कि जो शादी में एक्सचेंजेस हुआ था, उसके भी डिटेल्स होना बहुत ज़रूरी है। यानी कि जो भी आपने एक्सपेंसेस किया था या फिर गिफ्ट्स थे जो वाइफ की साइड से हस्बैंड को मिले थे या हस्बैंड की साइड से वाइफ को दिए गए थे, तो उनकी भी एक लिस्ट जो टेक एंड गिवन की जो लिस्ट थी वो भी आपको तैयार रखनी है। अगला क्वेश्चन है कि आपसी सहमति के बाद आपसी सहमति से तलाक के लिए मुझे कितनी बार कोर्ट जाना पड़ सकता है? ये तो देखो अक्सर सबके माइंड में क्वेश्चन होता है, क्योंकि केस तो हर कोई फाइल कर लेता है, लेकिन उसके बाद उनके जो इफेक्टिव असर पड़ने लगता है उनकी जॉब्स पे, उनकी डे टू डे लाइफ में, तो उसके रिगार्डिंग जो सवाल काफ़ी ज़रूरी है कि आपसी सहमति से तलाक तो हम ले लेंगे जल्दी से, लेकिन कितनी बार हमें कोर्ट जाना पड़ सकता है। तो देखो कोर्ट में क्या है ना कि बयान दर्ज करने के उद्देश्य से आपको दो से या तीन बार, दो से तीन बार हम इसलिए कह रहे हैं कि बाई चांस एक बार जज नहीं बैठा तो आपको जाना पड़ सकता है, लेकिन जनरली क्या है कि आपको दो बार कोर्ट में तो पेश होना ही पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आपके उसमें कोर्ट में बयान रिकॉर्ड किए जाएंगे, आपका एविडेंस होगा, और अब क्योंकि जब आपने जो स्टेटमेंट्स दी होंगी, अपना एफिडेविट दिया हुआ है, तो आपका एक बयान कोर्ट में फॉर्मली रिकॉर्ड करना पड़ेगा कि आपने जो कहा है वो सच है, और जो भी आपसे जजेस के द्वारा, मजिस्ट्रेट के द्वारा सवाल किए जाएंगे उसका जवाब आपको कोर्ट में देना पड़ेगा। और क्योंकि क्या है ना कि अब इतने सारे कोर्ट में अब तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की फैसिलिटी जनरली दे दी है, क्योंकि जैसे आफ्टर कोविड ऑनलाइन प्रोसीडिंग्स चल रही थी, तो आप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से भी अपना बयान दो है जो है यानी कि एविडेंस है वो दर्ज करवा सकते हैं, लेकिन आपको दो से तीन बार कोर्ट में जाना पड़ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्या मैं शादी के एक साल के अंदर भीतर हिंदू विवाह अधिनियम के तहत तलाक मांग सकता हूँ? मतलब शादी को भी एक साल भी नहीं हुआ है, लेकिन कुछ ऐसी पॉसिबिलिटीज़ नहीं है कि हम आगे इसको कंटिन्यू कर पाएँ, तो क्या हम दोबारा इसमें Divorce के लिए इंटाइटल्ड हैं? तो इसके लिए नहीं है, क्योंकि आप हिंदू कानून के आधार पर शादी को एक साल के अंदर कोर्ट में केस फाइल नहीं कर सकते। जनरली जो law का कहना है, यानी कि हिंदू मैरिज एक्ट में ऐसा प्रोविजन दिया गया है कि आप जो है हिंदू law के अकॉर्डिंग शादी के एक साल के अंदर कोर्ट में Divorce का केस फाइल नहीं कर सकते, लेकिन कोई एक्सेप्शनल केसेस में यानी कि बिल्कुल असाधारण मामलों में हाई कोर्ट ने एक वर्ष को पूरा करने से पहले कोर्ट में तलाक को फाइल करने की छूट, छूट देने का अधिकार दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है कि क्या मैं तला-, तलाक की लंबित कार्रवाई में भरण पोषण, भरण पोषण का दावा कर सकती हूँ? सॉरी, सॉरी, एक बार दोबारा क्वेश्चन रिपीट करना चाहूँगा कि क्या तलाक की कार्रवाई में, Divorce की कार्रवाई में पति पत्नी से भरण पोषण का दावा कर सकता है? <clears throat> जी हाँ, बिल्कुल कर सकता है, क्योंकि वो जो है ना Divorce के कार्रवाई के दौरान अपनी पत्नी से क्लेम कर सकता है, यानी कि एक हस्बैंड अपनी वाइफ से Divorce के दौरान मेंटेनेंस के लिए मांग कर सकता है। वो लेकिन कब कर पाएगा? अगर वो फाइनेंशियल रूप से यानी कि आर्थिक रूप से खुद को, आ, खुद को अपना खर्चा उठाने में समर्थ है, यानी कि वो खुद को मेंटेन नहीं कर सकता है, तो फिर वो अपनी वाइफ से भरण पोषण का मेंटेनेंस के लिए दावा कर सकता है। अगला क्वेश्चन है कि मैं तलाक के बाद फिर से कब शादी कर सकता हूँ? देखो दोस्तों, आप शादी तब कर पाएंगे अगर जो भी दूसरी पार्टी है उसने हाई कोर्ट में अगर अपील करना पसंद नहीं करता है, यानी कि अगर जब, जब भी आपको कोई नीचे का ऑर्डर है, यानी कि आपके मजिस्ट्रेट साहब ने जो भी कोई ऑर्डर पास किया, अगर उसको चैलेंज नहीं किया, यानी कि उसकी कोई अपील नहीं की गई हाई कोर्ट में, तो आप और लेकिन अब अपील कब होगी? अपील के लिए भी एक टाइम दिया जाता है, जनरली वो नब्बे दिन का होता है, लेकिन जो भी इसमें जो प्रोविजंस दिया होगा कि आप इस ऑर्डर को चैलेंज करके हाई कोर्ट में अपील कर सकते हैं, और उस टाइम में, उस विद इन टाइम में अगर कोई अपील नहीं की गई हाई कोर्ट में, तो आप जो है वो शादी कर सकते हैं, यानी कि जो दूसरी पार्टी होगी वो हाई कोर्ट में अपील करना पसंद नहीं करती है, और आप जो है अपील की अवधि समाप्त होने के बाद फिर से शादी कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि क्या मैं अपनी पत्नी के द्वारा फाइल की गई तलाक मैं अपनी पत्नी के द्वारा तलाक की याचिका को अपने स्थान पर स्थानांतरित कर सकता हूँ, यानी कि मैं जो केस की Divorce का केस फाइल किया गया था वाइफ के द्वारा, क्या मैं उसको अपने यहाँ ट्रांसफ़र करवा सकता हूँ? हाँ बिल्कुल करवा करवा सकते हो आप, लेकिन अगर आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट में ट्रांसफ़र करवाते करवाना चाहते हैं तो आपको करना क्या है कि supremecourt में एक ट्रांसफ़र पिटीशन फाइल कर सकते हैं। इसमें क्या है कि अगर आप जो है Divorce की पिटीशन को एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आप जो है वो कंसर्न हाई कोर्ट में एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं। यानी कि आपका जो बेसिकली क्वेश्चन ये था कि भाई मैं दूसरे स्टेट में रहता हूँ, वाइफ दूसरे में रहती है, वाइफ ने सपोज मैं दिल्ली में रहता हूँ, वाइफ हिमाचल में, वाइफ ने हिमाचल में केस फाइल कर दिया Divorce का, अब मैं उसको क्या ट्रांसफ़र करवा सकता हूँ? अगर आप चाहते हो कि हिमाचल से दिल्ली में ट्रांसफ़र करना चाहे तो आप supremecourt में ट्रांसफ़र पिटीशन फाइल कीजिए, और अगर आप चाहते हैं कि हिमाचल की ही एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में केस फाइल किया जाना चाहिए तो आप जो है कंसर्न जो हाई कोर्ट है यानी कि शिमला हाई कोर्ट, वहाँ पे एप्लीकेशन फाइल करके उसको ट्रांसफ़र करवा सकते हैं अगर उसमें कोई रीजनेबल ग्राउंड होगा तो। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैं तलाक के मामले के दौरान बाल हिरासत या मुलाकात का अधिकार कैसे प्राप्त कर सकता हूँ? देखो, आप तलाक के मामले में हिंदू मैरिज एक्ट के सेक्शन 26 का कहना है कि जो एप्लीकेशन फाइल करके आप अपने बच्चे की कस्टडी की मांग कर सकते हैं, यानी कि आपको एक सेपरेट एप्लीकेशन फाइल करनी है फॉर कस्टडी के लिए और प्रोविजन दिया गया है section 26 of Hindu marriage act में। उसके बाद आप जो है मुलाकात का अधिकार या कस्टडी का अधिकार प्राप्त कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, मैं विदेश में रह रहा हूं, क्या मेरे परिवार का सदस्य तलाक की कार्रवाई में मेरी ओर से पेश हो सकता है? जी हाँ, बिल्कुल हो सकता है। आपका परिवार का कोई भी मेंबर जिसे आप अपना मतलब पावर ऑफ अटॉर्नी होल्डर या जिसे हम हिंदी में मुख्तारनामा कह सकते हैं, उसे आप जो अटॉर्नी दे देंगे तो वो आपकी ओर से पेश हो सकता है, या फिर वकालतनामा भी कह सकते हैं। अगर आप वहाँ उस किसी कारण पेश नहीं हो सकते तो जो आपने vakeel अपॉइंट किया हुआ है आप उसको दे सकते हैं। लेकिन अगर कोई भी जहाँ पे आपका पेश होना जरूरी है, आपकी अपीयरेंस मस्ट है, तो आपके फेवर में कोई भी पावर ऑफ अटॉर्नी होल्डर वहाँ पे पेश हो सकता है। मैं तलाक की याचिका कहाँ फाइल कर सकता हूँ? तो दोस्तों, इसके रिगार्डिंग अगर हमारा जवाब यह है कि आप जो तलाक की अपनी जो पिटीशन है वो चार स्थानों में से, यानी कि जो टोटल फोर प्लेसेस होंगे उसमें किसी भी एक जगह कर सकते हैं। यानी कि फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है कि जहाँ पर शादी हुई है, जहाँ पे भी शादी की गई है वहाँ पे फाइल किया जा सकता है केस Divorce का, या फिर वो स्थान जहाँ पर आप दोनों हस्बैंड और वाइफ लास्ट टाइम एक साथ रहते थे, या फिर वो स्थान जहां पर आप करंटली रह रहे हो, या फिर वो स्थान जहां पर दूसरी पार्टी रह रही है। यानी कि दोस्तों, इसके बारे में सिंपल भाषा में कहें कि आप कोर्ट का केस, Divorce का केस कहाँ पे फाइल कर सकते हैं, तो आप कर सकते हैं कि जहाँ पे या तो आपकी शादी हुई थी वहाँ कर सकते हैं, या फिर आप जस्ट बिफोर द केस यानी कि केस, केस फाइल करने से पहले जहां आप हस्बैंड एंड वाइफ दोनों एक साथ रह रहे थे वहां भी कर सकते हो, या फिर जहाँ पे हस्बैंड रहता है वहां भी फाइल कर सकते हो, जहाँ पे वाइफ रहती है वहां पे भी Divorce का केस फाइल किया जा सकता है।
अगला क्वेश्चन है कि क्या मैं कुष्ठ रोग, क्या सॉरी क्या कुष्ठ रोग के आधार पर तलाक फाइल किया जा सकता है, जैसे कि जनरली हम इसको लेप्रोसोपी भी कहते हैं। तो दोस्तों इसके आधार पर केस फाइल नहीं किया जा सकता क्योंकि 2019 में पर्सनल लॉस में कुछ अमेंडमेंट की गई जिसमें कि इंडिया में अब लेप्रोसोपी यानी कि कुष्ठ रोग जो है वो तलाक का आधार नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि मेरा तलाक यूएसए में हुआ, यानी कि मेरा तलाक यूएसए में हुआ, क्या वो इंडिया में वैलिड है? तो देखो दोस्तों ये डिपेंड करता है जो आपके केस के फैक्ट्स होंगे कि किस फैक्ट्स पे और किस ग्राउंड पे Divorce लिया गया है। आमतौर पर अगर हम बात करें कि जो भारत में जो भी अगर विदेशी तलाक की जो डिक्री है उसको वैलिड डिक्लेयर करने के लिए indianlaw में Divorce के आधार को मान्यता दी जानी चाहिए। यानी कि इसके अलावा वो जो, या जो, जो भी आपके सफिशिएंट कोर्ट है, यानी कि जो जुरिस्डिक्शन वाला कोर्ट है उसके द्वारा उस केस को सुना जाना चाहिए। यानी कि आपकी कोर्ट में, फॉरेन कोर्ट में आपका कोर्ट ने ऑर्डर दे दिया Divorce को, Divorce का, लेकिन इंडिया में वो उसकी वैलिडिटी डिपेंडेंट करती है, आपको एक कोर्ट में वैलिड डिग्री लेनी ही पड़ेगी और उसके लिए आपको कोई लंबा प्रोसीजर नहीं है, बस आपको डिक्लेरेशन के लिए कोर्ट में केस फाइल करना पड़ेगा, जो कि डिक्लेयर अगर कर देते हैं तो उसके बाद वो जो डिक्री है यहाँ पे भी वैलिड मानी जाएगी। दोस्तों ये थे जनरली क्वेश्चंस, टोटल 16 क्वेश्चन थे, पता नहीं लगा सबका जवाब देते देते। तो दोस्तों आपको आज की वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है। लगभग आज की वीडियो में हमने सारे तलाक से रिगार्डिंग जितने भी क्वेश्चंस होते हैं सवालों के सभी के जवाब आपको दिए हैं। लेकिन अगर फिर भी कोई सवाल का जवाब बच गया है और आपके माइंड में अगर है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए कि अब कौन सा सवाल ऐसा हो सकता है तलाक के रिगार्डिंग जो कि हमसे छूट गया हो, क्योंकि लोग लगभग हमने सभी कवर करने की कोशिश की है, लेकिन और ज़्यादा अगर लेंथी वीडियो को ना करते हुए हमने यहीं पे वीडियो को एंड करना उचित समझा। तो दोस्तों चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट updates आप भी किसी वीडियो के रिगार्डिंग कोई पर्टिकुलर वीडियो टॉपिक चाहते हैं तो हमें मेंशन कीजिए, हमें आप डीएम कीजिए या कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए, उस वीडियो पे टॉपिक पे वीडियो अपलोड कर दी जाएगी। मिलते हैं जल्दी दोस्तों आपको न्यू वीडियो के साथ। Thanks for watching this vlog.